हेलो साथियों, इस वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। इस वीडियो में इतिहास के सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों को देखेंगे जो कि आप लोगों के कंपटीशन एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलो साथियों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपका हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा सभ्यता की खोज दयाराम साहनी ने की थी। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वारा शरीर त्याग दिया वह कौन था? तो वह कौन था? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य था। ठीक है, आपका अगला प्रश्न देखिए साथियों, आपका अगला प्रश्न क्या है? तराइन का प्रथम युद्ध किसके मध्य लड़ा? तराइन का प्रथम युद्ध किसके मध्य लड़ा? तो किसके मध्य? मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय। मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा था। ठीक है, अब देखिए चौथा प्रश्न, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया। बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया तो यह था मुर्शिद कुली खां। मुर्शिद कुली खां। अब देखिए साथियों, अगला प्रश्न है आपका, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? तो कब बना था? अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। अब देखिए अगला प्रश्न, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? तो कब अपनाई थी? अठारह सौ अंठावन ईस्वी में बाद। ठीक है, आपका अगला प्रश्न देखिए क्या है। आपका अगला प्रश्न है, इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला? इंग्लैंड में गृह युद्ध कितने वर्षों तक चला? तो कितने वर्षों तक चला था? सात वर्ष तक चला था साथियों। आपका अगला प्रश्न है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? आर्य भारत में कहाँ से आए थे? तो याद रखना केंद्रीय एशिया से। कहाँ से आए थे? केंद्रीय एशिया से। आपका अगला प्रश्न है साथियों, देखिए आपका अगला प्रश्न क्या है, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? तो किस अवधि में? आर्य अवधि में। आर्य अवधि में ही रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी। आपका अगला प्रश्न है, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? चंद्रगुप्त ने। किसने की थी? चंद्रगुप्त ने। अब देखिए साथियों अगला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? तो किनके बीच में हुई थी? वैगम खान और हेमू। ठीक है, इसका राइट आंसर है, है वैगम खान और हेमू। अगला प्रश्न देखिए, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? तो ये अफगानिस्तान का शासक था। ठीक है साथियों, अब देखिए आपका अगला प्रश्न है, मस्तानी की शासक की प्रेयसी थी? मस्तानी की शासक की प्रेयसी थी तो ये थी बाजीराव पेशवा, बाजीराव पेशवा की प्रेयसी थी। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम सर्वप्रथम जीता था? तो किसने जीता था? खिलजी ने। ठीक है, खिलजी इसका सही उत्तर होगा साथियों। अब अगला प्रश्न देखिए, आपका अगला प्रश्न है, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? तो कहाँ पर किया था? तो सूरत पर। कहाँ पर किया था? सूरत। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न, पहली सहायक संधि कौन थी? पहली सहायक संधि कौन थी? तो कौन थी? निजाम, निजाम। ठीक है, इसका सही उत्तर है निजाम। अगला प्रश्न देखिए साथियों, अगला प्रश्न है आपका, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? पुरंदर दास को। किसे कहा जाता है? पुरंदर दास को। अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? तो इसका राइट उत्तर है चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त द्वितीय। अगला प्रश्न देखिए साथियों क्या है आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? तो किसे पुकारा जाता है? तो शाहजहां को। ठीक है, शाहजहां इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे, सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे, तो अंतिम गुरु कौन थे? गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह थे। ठीक है, अब देखिए साथियों अगला प्रश्न आपका, कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? कुचिपुड़ी नृत्य कहाँ आरंभ हुआ था? तो कहाँ हुआ था? आंध्र प्रदेश में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है साथियों। अगला प्रश्न देखिए, चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? चित्रकला की गंधार शैली का सूत्रपात किसके द्वारा किया गया था? तो किसके द्वारा? महायान संप्रदाय, महायान संप्रदाय। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है साथियों, ताजमहल की डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? ताजमहल की डिजाइन करने वाला वास्तुकार कौन था? तो कौन था? उस्ताद ईसा, उस्ताद ईसा था। ठीक है, अगला प्रश्न साथियों, बौद्धों के विश्वास के अनुसार गौतम बुद्ध का अगला अवतार किसे माना जाता है? तो किसे माना जाता है? तो इसका राइट उत्तर है कल्कि, कल्कि इसका सही उत्तर है। अब देखिए अगला प्रश्न साथियों, आपका अगला प्रश्न है, सम्राट अकबर ने निम्नलिखित में से किस महल का निर्माण फतेहपुर फतेह फतेहपुर सिकरी में करवाया था? तो इसका सही उत्तर है पंचमहल, पंचमहल सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? कुतुब मीनार के पास स्थित लौह स्तंभ किस राजा ने बनवाया था? तो कौन से राजा ने बनवाया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने, चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था।
अब देखिए साथियों, अगला प्रश्न है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने किस समाज की स्थापना की थी? तो ये है आर्य समाज की स्थापना की थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखो साथियों, निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया था? निम्नलिखित में से किसने इबादत खाना बनाया था? तो किसने बनाया था? अकबर ने। किसने बनाया था? अकबर ने। ठीक है, अब देखिए अगला प्रश्न है आपका, भारत की प्रथम महिला शासक बनी थी। भारत की प्रथम महिला शासक बनी थी तो ये बनी थी रजिया बेगम। कौन बनी थी? रजिया बेगम। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो ये शासक था मैसूर। ठीक है, मैसूर इसका सही उत्तर होगा। अब देखो साथियों, अगला प्रश्न है आपका, भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था। भारत में प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी था तो ये कौन था? मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था। प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था तो इसका सही उत्तर है चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा। किसके द्वारा? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। अब देखो अगला प्रश्न है आपका, किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरु द्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? किसके समाधि के कारण नांदेड़ गुरु द्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? तो इसका सही उत्तर है गुरु गोविंद सिंह की। गुरु गोविंद सिंह की। अगला प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न है, विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? विख्यात सोमनाथ मंदिर को किसने नष्ट किया था? तो किसने किया था? सुल्तान महमूद ने। किसने किया था? सुल्तान महमूद ने। अब देखो साथियों आपका अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? निम्नलिखित में से कौन कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? तो सबसे पुराना स्मारक है अजंता गुफाएं। अजंता गुफाएं। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पूजा करते थे, किसकी पूजा करते थे? पशुपति की। पशुपति की। ठीक है, अब देखो अगला प्रश्न है आपका, त्रिपीट त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है। त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ है तो ये बौद्धों के, कहाँ के? बौद्धों के। ठीक है, अगला प्रश्न है, पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? तो ये सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, आपका अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? मुगल साम्राज्य की नींव किस लड़ाई के बाद मानी जाती है? तो किस लड़ाई के बाद? पानीपत की प्रथम लड़ाई। पानीपत की प्रथम लड़ाई। ठीक है, उसके बाद अगला प्रश्न है, मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई? मुगल वंश की स्थापना भारत में कब हुई? तो भारत में कब हुई? 1526 में। 1526 में। आपका अगला प्रश्न है, देखिए, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो कब लड़ा गया था? तेईस तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी में, ठीक है, तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी में। अब अगला प्रश्न है, बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ था? बक्सर का युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो कब आरंभ हुआ था साथियों बताओ? सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में, सत्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। आपका अगला प्रश्न है, देखिए, दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? दिल्ली का लाल किला किसने बनवाया था? तो किसने बनवाया था? शाहजहां ने, ठीक है। अगला प्रश्न है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता है? शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? मुख्यमंत्री को, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, देखिए, भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? भारत की प्रथम पूर्णतः रंगीन फिल्म कौन सी थी? तो कौन सी थी? झांसी की रानी, झांसी की रानी, ठीक है। अगला प्रश्न है, वियना सम्मेलन कब हुआ था? वियना सम्मेलन कब हुआ था? तो कब हुआ था? अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में, ठीक है। आपका अगला प्रश्न है साथियों, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? तो तुर्की को। किसे कहा जाता है? तुर्की को, ठीक है। जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? जर्मनी का एकीकरण कब पूरा हुआ? तो कब पूरा था? अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में, अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में। अब देखिए साथियों, आपका अगला प्रश्न है, एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? एक्ट ऑफ यूनियन किस वर्ष पारित हुआ? तो किस वर्ष? सत्रह सौ सात ईस्वी में, सत्रह सौ सात ईस्वी में। आपका लास्ट प्रश्न है साथियों, बोल्शेविक बोल्शेविक क्रांति कब हुई? बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो कब हुई थी? कमेंट बॉक्स में बताओ साथियों। तो ये उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी। साथियों, यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। Thanks for watching.